कोरोना वाइरस बड़ी समस्या या हम कहें इतनी बड़ी समस्या कि इसे महामारी घोजित कर दिया गया है इसके चलते देश को लॉक्डाउन करने की जरूरत पड़ गई है क्योंकि ये इतनी तेजी से फैल रहा है और लोगों की मौते हो रही है लोग बिमार हो रहे हैं कोरोना वाइरस के चलते आपने अपने आसपास के अधिकांस लोगों को चहरे पर मास्क लगा कर देखा होगा हम सभी जानते हैं कि COVID-19 खासने और छीकने से तेजी से फैलता है इसलिए WHO यानि की World Health Organization ने भी चहरे पर मास्क लगाने की हिदायत दी है मास्क यदि आप सही तरीक के से इस्तिमाल करें और कुछ सावधानिया रखें ताकि इस मास्क का आप सही यूज कर सकें जब भी घर से बाहर निकलें बिना मास्क पहने बिल्कुल ना निकलें मैंने अपने आसपास काफी लोगों को देखा है जो कि बिना मास्क पहने निकल जाते हैं और आपको ऐसा सके सावके नहीं करना है आप झान रखें कि मास्क अपने मह और नाक के आसपास अच्छी तरह से फिट करें और ऐसा फिट करें कि इसमें अबाहरी हवा जाने की भी जगह ना हो मास्क आप सारा दिन पहन कर रखें और जब आप इसे पहने हुए होते हैं तो अपने चहरे को और मास्क को बार-बार छूने से बचें आप सस्ते और बेकार मास्क नहीं खरीदें जब मास्क खरीदते हैं तो इन पर मेडिकल की N95 और FFP2 जैसी रेटिंग होनी चाहिए तब ही आप इस खतरनाक वाइरस के संक्रमग से बच सकते हैं यदि आप स्वास्त या अन्य सेवाय दे रहे हैं जिसमें आपको घर से बाहर ज़रने की जरूरत पड़ती है तो आप अपने चहरे पर हमेशा मास्क लगा कर रखें साथ ही आप साथ में सेनेटाइजर रखें और समय समय पर अपने हाथों को धोते रहें मास्क लगाते समय और खोलते समय उसके प्लीट को नीचे की तरफ से खोले और नीचे की तरफ से ही लगाएं मास्क को आपको हर 6-7 गंटे में बदलते रहना है रेगुलर लगा कर यदि आप उसे पहनते हैं और वह गीला हो जाता है तो आपको इसे हर 6-7 गंटे में बदलना है यदि आप disposable mask यूज़ कर रहे हैं तो एक बार यूज़ करने के बाद आप इसे दोबारा यूज़ नहीं करें mask यूज़ करने के बाद हमेशा आप इसे dustbin में ही डाले इधर उधर आप इसे नहीं फेक हैं तो फ्रेंड्स ये साउधानिया आपको जरूर रखना है यदि आप चहरे पर mask लगाते हैं उमेद करती हूँ कि यह जानकारी आपको पसंद आई होगी इसी तरह की और information के लिए आप नीचे दिए red color के subscribe बटन पर click जरूर कीजिए यहाँ पर आपको health related धेर साथ information मिलेगी बेल के आइकन को दबाईए ताकि जब भी चनल पर नए वीडियो आएगा तो आपको information मिलेगी साथी आप इस वीडियो को share जरूर कीजिए ताकि यह और लोगों तक पहुँचे और लोग इस तरह की साउधानिया रखें